5 अक्टूबर विभुवन संकष्ट चतुर्थी, कुंभ राशि मिलेगा बाप्पा का आशीर्वाद, होगा दुखों का सर्वनाश। संकष्ट चतुर्थी का व्रत भगवान गणेश जी को समर्पित होता है। यह व्रत उनकी विशेष कृपा पाने के लिए किया जाता है। भगवान गणेश जी बल, बुद्धि, ज्ञान और विवेक देने वाले देवता माने जाते हैं। गणेश जी की पूजा करने से व्यक्ति की कुंडली में बुध ग्रह मजबूत होता है। दोस्तों, 5 अक्टूबर को जो चतुर्थी आई है उसके अगर शुभ मुहूर्त के बारे में बात करें तो संकट चतुर्थी का प्रारंभ जो कि सुबह दस बजकर दो मिनट से शुरू हो जाएगा और इसकी समाप्ति दोपहर को बारह बजकर इकतीस मिनट को होगी। दोस्तों, ऐसी ही महत्वपूर्ण बातें आज की वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप भी लाइक करें और गणेश जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय गणेश जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस संकष्ट चतुर्थी के दिन आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आप अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए अपना पूरा जोर लगा सकते हैं। कोई अतिरिक्त समय काम आप हाथ में ले सकते हैं। कोई बड़ी खरीदारी कर सकते हैं। ऋण को चुकाने के बारे में भी आप सोच सकते हैं। आप अपनी समझदारी से काम ले तो काम धंधे या नौकरी में तरक्की के नए अवसर आपको मिल सकते हैं। पिछले कुछ दिनों से काम के प्रति जो आलस बना हुआ था वह दूर हो सकता है। आप में ऊर्जा की कोई कमी नहीं होगी। अपने रुके हुए कार्यों को आप अपने कठोर परिश्रम के द्वारा कर सकते हैं। आपके मन में जिसके प्रति प्रेम की भावना उमड़ रही है वह सिर्फ एक आकर्षण है, उसे अधिक गंभीरता से लेना सही नहीं होगा। अगर हम कुंभ राशि की कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आपकी आय में भी वृद्धि हो सकती है। जीवन शैली और दिनचर्या में आप कुछ बदलाव कर सकते हैं। आप दूसरों की खुशी के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आपका यह भाव आपको और अधिक सफल बनाता है। मन में एक वैचारिक द्वंद्व हो सकती है जिसके कारण आपका कामकाज में कम ही मन लगेगा। विद्यार्थी वर्ग को अपने किए गए मेहनत का अच्छा फल मिलेगा। शाम का समय अपने परिवार के साथ बिता सकते हैं। कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तियों से आपकी मुलाकात हो सकती है। किसी भी प्रकार के पुराने मुद्दों को उठाने से बचें। अपने प्रेम को व्यक्त करने के लिए किसी भी प्रकार का संकोच ना करें। बीती हुई बातों को भूलने का प्रयास करें। दोस्तों, अगर हम कुंभ राशि की धनराशि फल की बात करें तो स्वयं के प्रयासों और कला के साथ चुनौतियों का सामना करने के लिए यह बेहतरीन समय है। बैंकिंग या वित्त पेशेवर से जुड़े लोगों को काम करते समय एहतियात बरतने की जरूरत है। पिता या शिक्षक के लिए यह समय संकट भरा है, इसलिए उनका ध्यान रखें। करियर और यश के लिए दिन सबसे अच्छा रहेगा। आपको किसी बड़े अवसर की जरूरत नहीं है। अपनी समस्याओं को हल करें। आपका जीवन इस समय बढ़िया है क्योंकि आपकी हर इच्छा पूरी होती हुई दिखेगी और आपको पहचान भी मिलेगी। इस समय अपने दिमाग की सुने और सही लोगों से बातचीत से भी आपकी मदद मिलेगी।
अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल की बात करें तो कार्य क्षेत्र में आप कुशलता का पर्याय बन जाएंगे। आपकी मेहनत व कुशलता के परिणाम उम्मीद से भी अधिक मिलेंगे। अपनी ओर से मेहनत करते रहें, जल्द ही आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। भरोसा रखें, आप सही दिशा में बढ़ रहे हैं। अगर हम कुंभ राशि की लव राशिफल की बात करें तो परिवार के साथ मेलजोल और साथ मिलकर भोजन करना आपको स्वर्ग सा एहसास कराएगा। प्रेम संबंधों में दूरी है तो मतभेदों को दूर करने का बेहतरीन समय है। मुस्कुराकर प्यार के दो बोल आपकी हर तकलीफ को दूर करेंगे। सहयोगी या आपके पड़ोसी आपकी हर संभव मदद करेंगे। आप पार्टी के मूड में हैं। प्यार के रिश्ते में समझौता करना और दूसरों के पसंद के अनुसार अपने आप को ढालना प्यार का सबूत है। इससे आपके पार्टनर को भी खुशी मिलेगी। आपका रोमांटिक जीवन अति उत्तम है और कुछ अंतरंग क्षण मिल सकते हैं। अगर साथी की तलाश में है तो आपकी तलाश अब खत्म होगी। अगर हम कुंभ राशि की स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आप बुजुर्ग हैं तो आपके जोड़ों में दर्द हो सकता है। थोड़ा आराम के लिए समय निकालें। यह दर्द कुछ समय में चला जाएगा और आप अच्छा महसूस करेंगे। जरूरत से ज्यादा कार्य ना करें, अन्यथा दर्द बढ़ सकता है। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं शिव परिवार से जुड़े हुए ये उपाय आपकी हर समस्या का करेंगे समाधान, बदल जाएगी आपकी जिंदगी। मनुष्य के जीवन में बहुत सी मुश्किलें उत्पन्न होती हैं, परंतु आपकी सभी मुश्किलों का समाधान भगवान शिव जी कर सकते हैं। आज हम आपको शिव परिवार से जुड़े हुए कुछ उपायों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि शिव परिवार जैसा सुखी और संपन्न परिवार कोई नहीं है। भगवान शिव जी के पुत्र गणेश जी रिद्धि सिद्धि के दाता हैं। माँ भगवती सुख सौभाग्य और संपत्ति दिलाने वाली हैं और शिव जी के बड़े पुत्र कार्तिकेय ग्रह दोष से छुटकारा दिला सकते हैं। आज हम आपको शिव परिवार से जुड़े हुए कुछ ऐसे सरल और महत्वपूर्ण उपाय बताने वाले हैं, जिनको अगर आप करते हैं तो इससे नौकरी, विवाह, प्रमोशन जैसी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूरी होगी। तो आइए जानते हैं शिव परिवार से जुड़े हुए उन उपायों के बारे में। सबसे पहला है सौभाग्य बढ़ाने के लिए। अगर आप सोमवार के दिन भगवान शिव जी और माता पार्वती जी को खीर का भोग लगाते हैं तो इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होती है। ऐसा करने से महिलाओं का सुहाग और सौभाग्य अखंड बना रहता है। पति के जन्म नक्षत्र पर किसी वस्तु का दान करने से पति की आयु लंबी हो जाती है। दूसरा है दाम्पत्य जीवन की परेशानियां दूर करने के लिए। अगर आप अपने दाम्पत्य जीवन को सुखी बनाना चाहते हैं तो अर्ध नारीश्वर स्तोत्र का पाठ करें। इससे तलाक जैसी नौबत खत्म हो जाती है। दाम्पत्य जीवन में चल रहे खटास को दूर करने के लिए आप गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण कीजिए। इसके अलावा अगर आप अपने दाम्पत्य जीवन को सुखी बनाए रखना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने घर में पूरे शिव परिवार की स्थापना कीजिए। आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि अकेले शिवलिंग घर में मत रखिएगा।
अगला है रोजगार प्राप्ति हेतु। बेरोजगार दूर करने के लिए लाल या गुलाबी कपड़े पहनकर पत्नी कनकधारा स्तोत्र का पाठ करे। भगवान शिवजी की पूजा के दौरान लाल फूल अर्पित कीजिएगा। अगर आप लिंगाष्टम का पाठ करती हैं तो इससे जल्द ही पति को अच्छी नौकरी मिलती है। अगला है पति के प्रमोशन के लिए पत्नी करे यह उपाय। अगर आप अपने पति का प्रमोशन चाहती हैं तो इसके लिए मंगलवार को नारियल में लाल सिंदूर लगाकर लाल कपड़े में लपेटकर इस पर लाल मौली बांध दीजिए। इसके बाद आपको नवग्रहों में मंगल ग्रह के पास इसको रखना होगा। यह उपाय आपको पांच मंगलवार तक करना होगा। इससे पति को जल्द ही प्रमोशन मिलने की संभावना बढ़ती है। आखिरी है, इस उपाय से मकान बनाने का सपना होगा पूरा। अगर आप चाहते हैं कि आपका अपना घर हो तो आप किसी भी तीर्थ स्थान से पत्थर लेकर आए और जहां पर मकान बनाना हो वहां पर आप पत्थर से छोटा सा घर बना दीजिए। इस उपाय को करने से जल्द ही किराए का मकान छोड़कर आप अपने घर में चले जाएंगे। इसके अलावा अगर किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप धोखे से बचे रहें तो आप कार्तिकेय भगवान को इमरती की माला अर्पित कीजिएगा और कार्तिकेय भगवान का दूध से अभिषेक कीजिएगा। अगर आप इस उपाय को करते हैं तो इससे प्रॉपर्टी से संबंधित विवाद भी सुलझ सकते हैं। तो यह थे कुछ उपाय जिसे करने से आपको हर एक समस्या का समाधान मिलेगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।